Hello everyone, welcome back to our channel Study Isle. एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल Study Isle में स्वागत है। तो आज हम लोग लास्ट पार्ट को कंटिन्यू कंटिन्यू करने वाले हैं। जितने लोग पहली बार आए हो चैनल पे, पहली बार देख रहे हो, बता दूं हम लोग surface area and volumes कर रहे हैं, ठीक है। फर्स्ट पार्ट हमने कर रखा है इसका RD Sharma class 10th MCQs type question, जो चैप्टर के लास्ट में गिवन होता है, उन क्वेश्चन को हम यहाँ अटेम्प्ट कर रहे हैं। तो फर्स्ट पार्ट हमने कर रखा है। फर्स्ट पार्ट हमने क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 12 तक कवर किया था। आज ये सेकंड पार्ट है। सेकंड पार्ट में आ, हम लोग 13 से कंटिन्यू करेंगे। ओके, तो चलो बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 13। 13 क्या है? A reservoir is in the shape, shape of frustum. एक फ्रस्टम के शेप में है reservoir of a right circular cone, ठीक है। It is 8 metre across at the top and 4 metre across at the bottom, ठीक है। ऊपर का जो रेडियस, सॉरी ऊपर का जो डायमीटर है वो तुम्हारा 8 मीटर है, नीचे का 4 metre. It is 6 metre deep, then capacity. Simple सी बात है, एक फ्रस्टम गिवन है तुम्हें, एक फ्रस्टम गिवन है, ठीक है। देखो इसने कहा 8 मीटर अक्रॉस द टॉप और 4 मीटर अक्रॉस द बॉटम, मतलब टोटल 4 मीटर और ये टोटल 8 मीटर गिवन है, मतलब डायमीटर गिवन है। तो रेडियस हो जाएगा ऊपर का ये 4 हो जाएगा और नीचे का रेडियस 2 हो जाएगा, और ये हाइट जो है वो गिवन है 6 मीटर डीप, ये 6 मीटर है। कैपेसिटी, कैपेसिटी मतलब वॉल्यूम, तो वॉल्यूम ऑफ फ्रस्टम जो होता है वो होता है pi by 3 multiplied by H R one square plus R one R two R two square. Formula लिख लिया करो, जब स्टार्टिंग में कोई चैप्टर पढ़ते हो तो बार बार फॉर्मूला लिखा करो और उसमें वैल्यू पुट किया करो। उससे क्या होगा, फॉर्मूला तुम्हें अलग से याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, साथ ही साथ क्वेश्चन सॉल्व करते करते याद हो जाएगा। आर वन नीचे को हमने आर वन मान लिया, यहाँ पे ऊपर वाले को रेडियस को are to मान लिया, बस वैल्यू पुट कर दो। तो पाई बाय थ्री, एच कितना है 6, R one square, R one हमने माना 2 को, 2 का square 4 plus R one into R two, तो two into four eight, R two square मतलब 4 का स्क्वायर 16, फिर twenty two upon seven into one upon three into six into ये हो गया 28, 4 टाइम्स 2 टाइम्स, तो 44 इंटू 4 सॉल्व कर लेना, ये आ जाएगा 176 मीटर क्यूब। सिंपल क्वेश्चन था, 176 मीटर क्यूब, क्वेश्चन नंबर 13 का ए आ गया। क्लियर, कुछ नहीं करना है, फ्रस्टम का वॉल्यूम निकालना है, फ्रस्टम का सब कुछ डायमेंशन गिवन है, फॉर्मूला लिखो, वैल्यू पुट करो। क्वेश्चन नंबर 14 में चलते हैं, ठीक है। 14 का कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट लग जाएगा फिर अगेन कि एक water flow at rate of 10 metre per minute from a cylindrical pipe of 5 mm in diameter, how long will it take to fill up a conical vessel whose diameter at the base is 40 centimetre and depth is 24 centimetre. ठीक है, सिंपल सी बात है, एक पाइप से देखो क्वेश्चन नंबर 14 की बात कर रहे हैं, एक पाइप से पानी फ्लो कर रहा है, ठीक है, किसी कोनिकल वेसल में, ठीक है, मान लिया मैंने वेसल ऐसा कुछ है, मान लिया मैंने, ठीक है, इससे पानी फ्लो करके इसमें जा रहा है। कोनिकल वेसल का जो डायमेंशन गिवन है, डायमीटर जो है वो है 40 सेंटीमीटर, ये गिवन है 40 सेंटीमीटर, तो इसका रेडियस कितना हो जाएगा 20 सेंटीमीटर, और जो डेप्थ है वो 24 सेंटीमीटर है, ये हाइट एच जो है वो 24 सेंटीमीटर है। ये कोन का है, पानी फ्लो कर रहा है सिलेंड्रिकल पाइप से जिसका डायमीटर 5 एम एम है, इसका डायमीटर 5 एम एम है, तो 5 एम एम, ठीक है। अब जो पानी इससे फ्लो करेगा वही पानी तो जाएगा इसमें आ, कोनिकल वेसल में, तो कितना पानी फ्लो करना चाहिए पाइप से, जितना हमें कोनिकल वेसल को भरना है, तो कोनिकल वेसल का जो कैपेसिटी होगा, ठीक है, इतना पानी फ्लो कराना है, तो हम क्या देखेंगे, पहले कोनिकल वेसल का हम देखेंगे वॉल्यूम कितना है, कैपेसिटी कितना है, तो कोनिकल वेसल का कैपेसिटी क्या हो जाएगा, कैपेसिटी ऑफ कॉनिकल वेसल, या बोल दो, बोल दो amount of water required to fill the conical vessel, ठीक है, कॉनिकल वेसल कौन है, तो one by three pi R square H, ये हो जाएगा, इतना पानी चाहिए। अब देखो उसने कहा कितना टाइम लगेगा, तो अब कितना टाइम लगेगा डिपेंड करता है कितना पानी इससे निकल रहा है। जो रेट है पानी निकलने का वो 10 मीटर पर मिनट है, ठीक है, जो वॉल्यूम ऑफ वाटर डिस्चार्ज हो रहा है इस पाइप से वो पर मिनट डिस्चार्ज हो रहा है, ठीक है। तो amount of, amount of water following, flowing through pipe, इतना लिखने की जरूरत नहीं है, MCQs कर रहे हैं तो बस बता रहा हूं, पाइप पर मिनट, पर मिनट, क्योंकि ये जो लेंथ गिवन है ना, स्पीड, वो 10 मीटर पर मिनट गिवन है, वो कितना हो जाएगा सर, ये सिलेंड्रिकल पाइप है तो पाई आर स्क्वायर एच, ये एच जो है ना वो बेसिकली रेट है 10 मीटर पर मिनट, तो पर मिनट तो हमने यहाँ लिख दिया, वो एक ही बात हो गया, ठीक है। तो इतना पानी एक मिनट में इस पाइप से निकल रहा है, इसका मतलब ये हो गया इतना पानी इस पाइप से एक मिनट में फ्लो कर रहा है और वो इस टैंक में, उस कॉनिकल वेसल में जा रहा है, ठीक है। और हमें इतना पानी का रिक्वायरमेंट है, इतना पानी का रिक्वायरमेंट है यहाँ जो मैंने लिखा है, और इतना पानी फ्लो कर रहा है, ठीक है। तो मान लिया कि एक्स मिनट में ये फिल करेगा, मान लिया इसको एक्स मिनट में फिल करेगा, तो हमें अगर एक मिनट में इतना पानी फ्लो कर रहा है तो एक्स मिनट में कितना करेगा, x into pi R square H, और ये जो वॉल्यूम हो जाएगा पानी का जो एक्स मिनट में फ्लो करेगा पाइप के, वो किसके इक्वल हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ जिसको हमें भरना है वो one by three pi R square H के इक्वल हो जाएगा।
हमने वॉल्यूम कांस्टेंट कर दिया, एक मिनट में पाइप से इतना पानी निकल रहा था, ठीक है, तो x मिनट में x से मल्टीप्लाई कर दिया, इतना पानी निकलेगा। और यही पानी किसके इक्वल होगा, वॉल्यूम ऑफ कॉनिकल वेसल के, क्योंकि हमें कॉनिकल वेसल को भरना है। इस कॉन्सेप्ट को हमने अप्लाई किया, ठीक है। अब जो पहले पाई की वैल्यू कैंसिल आउट, अब यहाँ पे x अननोन है, बाकी सब नोन है, ठीक है, तो x हमें निकालना है, तो x बाकी सबकी वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो, डायमेंशन पर ध्यान देना है। तो यहाँ पे सिलेंड्रिकल पाइप का डायमीटर 5 mm है, तो रेडियस कितना हो जाएगा, five upon two M M, ठीक है। तो हम सबको एक काम करते हैं, सेंटीमीटर में सब्स्टिट्यूट करते हैं, सारे वैल्यूज को हम सेंटीमीटर में चेंज करके सब्स्टिट्यूट करते हैं और सॉल्व करते हैं। क्लियर है? तो चलो यहाँ पे x इंटू आर, पाइप का डायमीटर था 5 mm, तो रेडियस हो जाएगा five by two into five by two, लेकिन ये तो mm में रखा ना, हमें तो रखना है सेंटीमीटर में, ठीक है। तो फाइव बाई टू, अगर फाइव बाई टू एम एम को सेंटीमीटर में चेंज करना है तो 10 से डिवाइड करना पड़ेगा। तो इस, तो इसको हमने चेंज किया सेंटीमीटर में तो डिवाइड बाय 10, इसको चेंज किया तो डिवाइड बाय 10, तो टोटल हमने 100 से डिवाइड कर दिया। ये 100 क्यों आया है, इस mm को दोनों रेडियस जो है उसके mm को डायमेंशन को हमने चेंज किया है सेंटीमीटर में। एच, एच कितना है, एच है 10 मीटर पर मिनट, तो पर मिनट तो हमने यहाँ यूज़ कर लिया, तो 10 मीटर, मीटर को चेंज किया सेंटीमीटर में इंटू 100, ये आ गया। कोन का रखा, पाई तो कैंसिल हो चुका है, आर कोन का रेडियस है 20 सेंटीमीटर, तो 20 इंटू ट्वेंटी, हाइट है 24। इसको सिंप्लीफाई करो, इसको हम सिंप्लीफाई करेंगे, ठीक है। तो ये 100 और ये 100 तो कैंसिल आउट, ठीक है, यहाँ पे 100 आएगा, 1000 नहीं, यहाँ पे 100 आएगा, ये कैंसिल आउट, ठीक है। और यहाँ बच गया तुम्हारा सिंप्लीफाई करने के लिए ये, अब सिंप्लीफाई करेंगे, x की वैल्यू चाहिए तो वो हो जाएगी 20 इंटू ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी फोर, ठीक है, इंटू टू इंटू टू, ये 2 जो है वो ऊपर गया, नीचे आ जाएगा 5 इंटू फाइव इंटू टेन, ठीक है। तो ये एक ज़ीरो कैंसिल आउट, 5 से 4 टाइम्स, ठीक है। ये सिंप्लीफाई करो, ये तुम्हारा आ जाएगा 256 अपॉन फाइव मल्टीप्लाई करने के बाद, ठीक है। तो ये तुम्हारा आ जाएगा 51.2 मिनट्स। तो 51.2 मिनट्स कहीं दिख नहीं रहा है, तो बाकी 51 मिनट्स तो यही है, तो ये हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। तो 51.2 मिनट का मतलब ये हो गया कि 50, देखो अब यहाँ पे तुम कहोगे सर 12 सेकंड कैसे आया, मैं वो बता रहा हूँ। देखो अब यहाँ पे 12 सेकंड कैसे आया, 51 प्लस 0.2 मिनट है, तो इस 0.2 मिनट को हमने सेकंड में चेंज किया, तो 51 प्लस इसको सेकंड में चेंज करोगे 0.2 को सेकंड में, तो 60 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये हटा, ये आ जाएगा 51 प्लस ये आ गया 12 सेकेंड, तो 51 मिनट 12 सेकेंड तुम्हारा आंसर आ जाएगा यहाँ पे। ठीक है, उम्मीद है समझ में आ गया होगा। अगर नहीं आया तो वीडियो को दोबारा देखो, ये कॉन्सेप्ट थोड़ा सा अलग है, आ, एक बार में समझ में नहीं आता, कोई बात नहीं, दोबारा देखो समझ में आ जाएगा, एक दो बार देखो समझ में आ जाएगा। नहीं तो अभी आगे ये इस टाइप का क्वेश्चन और आएगा तो वहाँ हम करेंगे, वहाँ फिर से समझने की कोशिश करना है इसको। क्लियर है? important कॉन्सेप्ट है, पूछा जाता है इस पर क्वेश्चन, तो अगर समझ में नहीं आ रहा, थोड़ा सा डिफिकल्ट है मैं मान रहा हूँ, तो दोबारा देखो वीडियो को, स्लो कर लो, उसके बाद देखो समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलते क्वेश्चन नंबर 15 पे। A cylindrical vessel of 32 cent, question number 15 कर रहे हैं हम, ठीक है, 15। A cylindrical vessel 32 centimeter high, uh, and 18 centimeter of the radius of the base is filled with sand. ठीक है, सिलेंड्रिकल वेसल है ये, ठीक है, जिसका हाइट है गिवन है 32 सेंटीमीटर और रेडियस है 18 centimetre. Is filled with sand, sand से भरा पड़ा है। This bucket is emptied on the ground on a conical heap. इससे हमने मतलब कि इसमें सैंड भरा है, हमने खाली किया, तो खाली किया ना तो सैंड का हिप बन गया, ऐसा कुछ बन गया स्ट्रक्चर, देखा होगा बनते हुए कोन के शेप में। ठीक है, सैंड ऐसे देखा होगा बनते कोन के शेप में। ठीक है, ऑफ हाइट 24 सेंटीमीटर, 24 सेंटीमीटर के हाइट से, तो इसका रेडियस पूछा गया, तो कोई बात नहीं, अब जो सैंड इसमें था वही सैंड तो यहाँ भी आया, तो चाहे उसका शेप सिलेंड्रिकल हो चाहे शेप कोनिकल हो, सैंड थोड़ी ना चेंज हुआ, सैंड का अमाउंट, अमाउंट तो सेम है। तो कहने का मतलब है वॉल्यूम जो पहले था सिलेंडर का वही वॉल्यूम अभी कोन का होगा, क्योंकि ये सिलेंडर बना था सैंड से, ये कोन शेप भी बना है सैंड से, सैंड का क्वांटिटी सेम है। तो यहाँ पे volume of cylinder is equal to volume of cone, तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर क्या हो जाएगा, pi r square h, volume of cone one by three pi r square h. हमें आर निकालना है, आर मतलब इस कोन का रेडियस, तो पाई पाई कैंसिल आउट, पहली बात तो रेडियस यहाँ पे गिवन है 18 इंटू 18, हाइट गिवन है 32 is equal to one by three, इसका रेडियस निकालना है और हाइट गिवन है 24। ये सिंप्लीफाई करते हैं तो ये तो 8 से कैंसिल आउट, 8 से ये 4 टाइम्स, तो आर स्क्वायर कितना आ गया 18 इंटू 18 इंटू 4, तो आर की value under root 18 into 18 into 4, तो 18 दो बार आ रहा है तो एक 18 बाहर आ गया, स्क्वायर रूट निकाल दें और 4 का स्क्वायर रूट 2, तो 36 सेंटीमीटर ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो 15 का आंसर हो जाएगा 36 सेंटीमीटर। क्लियर है? चलो नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पे। The curved surface area of a right circular cone of height 15 centimeter and the base diameter 16 centimeter is. Curved surface area हमें निकालना है राइट सर्कुलर कोन का। क्वेश्चन नंबर 16 कर रहे हैं, ठीक है। तो इतना कुछ है नहीं इसमें। क्वेश्चन नंबर 16 में राइट सर्कुलर कोन का Surface Area चाहिए, curve surface area, height given है तो एच गिवन है 15 सेंटीमीटर, डायमीटर गिवन है 16 सेंटीमीटर, तो रेडियस कितना हो जाएगा 16 का हाफ 8 सेंटीमीटर। तो हमें पता है कर्व Surface Area जो कोन का होता है वो होता है पाई आर एल। एल चाहिए, एल पता नहीं तो एल निकालेंगे। तो एल क्या हो जाएगा यहाँ से, एल हो जाएगा under root H square plus R square, slant height. H square मतलब 15 का स्क्वायर 225 प्लस आर स्क्वायर 8 का स्क्वायर 64, ठीक है। तो अंडर रूट 289 मतलब 17, एल 17 आ गया, पुट कर देंगे तो पाई आर की वैल्यू कितनी है यहाँ पे, आर है तुम्हारा 8 इंटू सेवनटीन, तो ये मल्टीप्लाई किया 136 पाई, क्योंकि पाई के फॉर्म में आंसर ऑप्शन है तो पाई में रहने दो, 136 पाई इसका आंसर आ जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। सारे यूनिट जो डायमेंशन है वो सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन था, बस फॉर्मूला रखना था। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, सेवनटीन में a right triangle with side 3 centimetre, 4 centimetre and 5 centimetre is rotated about its side 3 centimetre. देखो अब हुआ क्या यहाँ पे, ये 4 है, ये 3 है, ठीक है, और ये तुम्हारा 5 है, ऐसा कुछ। तो इसके अबाउट हमने रोटेट कर दिया, मतलब इसको पकड़ा ऐसे घुमा दिया, तो इसको पकड़ घुमाओगे तो एक कोन बनेगा, ठीक है, ऐसा कोन बन जाएगा, ठीक है, ये कोन बन जाएगा। इसके अबाउट मतलब हम इस साइड को 3 सेंटीमीटर को पकड़ के घुमा रहे हैं ऐसे गोल, तो ऐसे गोल घुमा दिया ऐसे, तो नीचे सर्कुलर बेस बन गया ऑफ रेडियस 3 सेंटीमीटर, तो नीचे सर्कुलर बेस बन जाएगा। देखो यहाँ रोटेटेड है, रिवॉल्व अब अबाउट, रोटेट अबाउट, इन सब वर्ड पे फर्क पड़ता है। तो यहाँ पे हमने रोटेट किया है अबाउट 3 सेंटीमीटर साइड, तो इसको पकड़ के इसको रोटेट कर दिया, घुमा दिया ऐसे, ठीक है। तो नीचे 3 सेंटीमीटर रेडियस का एक सर्कुलर बेस बन गया और टोटल जो स्ट्रक्चर बनेगा वो कोन बन जाएगा। हमसे क्या पूछा गया है, वॉल्यूम ऑफ कोन फॉर्म्ड, तो वॉल्यूम ऑफ कोन क्या हो जाएगा, one by three pi R square H, ठीक है, ये हो जाएगा। अब हमें एच ये हो जाएगा 4 सेंटीमीटर पता है हमें, और यहाँ पे रेडियस 3 सेंटीमीटर हो जाएगा, ये 3 था तो रेडियस 3 सेंटीमीटर और हाइट 4 सेंटीमीटर बन जाएगा, तो बस वन बाई थ्री पाई आर स्क्वायर मतलब थ्री का स्क्वायर मतलब रेडियस थ्री है तो नाइन एच फोर, ठीक है, थ्री टाइम्स, तो ये आ जाएगा ट्वेल्व पाई। तो ट्वेल्व पाई के फॉर्म में ऑप्शन है, पाई के फॉर्म में तो पाई में रहने देंगे, ट्वेल्व पाई सेंटीमीटर क्यूब हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो थ्री सेंटीमीटर के अबाउट जो साइड है रोटेट किया गया था, याद रखना रोटेट किया गया था, तो इसको पकड़ के इसे घुमा देना है तो ये रेडियस बन जाएगा, ये ध्यान देना है हमें, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्या है, a curve surface area of cylinder is, curve surface area given है and its volume is, volume given है, the ratio of its diameter to its height. अच्छी बात है, तो कर्व Surface Area गिवन है, volume गिवन है, हमें निकालना है हाइट और रेडियस, डायमीटर और हाइट का रेशियो, ठीक है। तो कर्व्स क्वेश्चन नंबर एटीन कर रहे हैं, curve surface area of cylinder upon volume of cylinder, ठीक है। कर्व Surface Area है टू सिक्सटी फोर, volume है नाइन ट्वेंटी फोर, ठीक है। कर्व Surface Area of cylinder क्या होता है, two pi r h, volume होता है pi r square h is equal to two sixty four upon nine two four. Pi cancel out, h cancel out, ये नीचे ऊपर आर है नीचे आर स्क्वायर है तो एक आर कैंसिल आउट, ठीक है। तो ऊपर बचा two upon r is equal to two sixty four upon nine twenty four. तो यहाँ से आर निकाला तो आर की value two into nine two four upon two six four, ठीक है। सॉल्व किया, इसको सॉल्व करोगे तो ये तुम्हारा आ जाएगा सेवन। सॉल्व करने के बाद रेडियस आ जाएगी सेवन, सॉल्व कर लेना, ठीक है, ये सेवन आ जाएगा। अब रेडियस सेवन आ गया, हमें डायमीटर टू द हाइट चाहिए, तो हाइट तो मिला नहीं तो कोई बात नहीं। कर्व Surface Area कितना है, कर्व Surface Area हमारे पास है टू सिक्सटी फोर, डायमीटर रेडियस आ चुका है सेवन, देखो तो रेडियस सेवन है तो डायमीटर कितना हो जाएगा, डायमीटर हो जाएगा फोर्टीन। तो सी एस ए क्या होता है, two pi r h is equal to two sixty four, हमें निकालना है एच, तो एच कितना हो जाएगा two sixty four upon two pi r, तो two sixty four into seven upon two into twenty two into r seven है, ठीक है। अब ये सेवन ऊपर कहाँ से आया पूछोगे, तो इस पाई की जो वैल्यू होगी वो ट्वेंटी टू अपॉन सेवन होगी, इस पाई की वैल्यू ट्वेंटी टू अपॉन सेवन होगी, वो सेवन ऊपर आ गया, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई किया, ये सेवन कैंसिल आउट, ठीक है, और इसको सिंप्लीफाई किया, ये तुम्हारा कट कुट के सिक्स आ जाएगा। तो एच की वैल्यू सिक्स आ गई, डायमीटर की वैल्यू फोर्टीन आ गई। हमें निकालना है डायमीटर अपॉन एच का रेशियो, डी अपॉन एच, तो डायमीटर फोर्टीन है, ये सिक्स है, टू से कटेगा तो सेवन अपॉन थ्री, तो रेशियो आएगा सेवन अपॉन थ्री, ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा एटीन का। क्लियर है।
चलो अब ऐसा नहीं कि बस यही मेथड है, और मेथड भी है, तुम्हें जैसा जो सही लगता करो। क्वेश्चन नंबर 19, तो 19 में क्या है, a cylinder with base radius 8 centimetre and height of 2 centimetre is melted to form a cone of height 6 centimetre, the radius of the cone. Again बहुत बार कर चुके हैं हम, सिलेंडर को मेल्ट करके कोन बना रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 19, क्वेश्चन नंबर 19, हमने सिलेंडर को मेल्ट किया, क्या बनाया, कोन बनाया। तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर जो है वो वॉल्यूम ऑफ कोन के इक्वल हो जाएगा, ये पता है हमें। Volume of cylinder pi R square H, volume of cone one by three pi R square H. जब तक रेडियस और हाइट इक्वल नहीं हो तो सेम अल्फाबेट से डिनोट नहीं करते, ये बात पहले भी कर चुका हूँ, मैं बार बार बोल रहा हूँ, exam में गलत मत कर देना कि यहाँ पे इसको भी आर मान लिया, इसको भी स्मॉल are मान लिया, काट दिया, वो काम नहीं करेंगे। डायमेंशन अलग है तो अलग अलग अल्फाबेट से डिनोट करेंगे, चाहे आर वन are to ले लो, तुम्हारे ऊपर है। ये पाई और पाई कैंसिल आउट। अब देखो सिलेंडर का जो रेडियस है वो 8 सेंटीमीटर है और हाइट 2 सेंटीमीटर रख दो, रेडियस 8 सेंटीमीटर, ये सिलेंडर है और ये कोन है, तो 8 into eight into two, one by three into cone of height 6 centimetre, R square height 6 centimetre. हमें रेडियस निकालना है कोन का, तो ये 2 टाइम्स, ये 2 से 2 कैंसिल आउट, तो R square is equal to eight into eight, तो R is equal to under root sixty four, मतलब एट इंटू एट एट आ जाएगा। तो रेडियस हमारा आ गया यहाँ पे 8 सेंटीमीटर। तो 19 का डी करेक्ट आंसर है। ठीक है, चलते हैं 20 पे। ठीक है, देखो 20 वगैरह तो क्वेश्चन चाहो तो डायरेक्टली कर सकते हो, लेकिन ठीक है मैं समझा देता हूँ। 20 में क्या है, volume of two spheres are in the ratio 64 is to twenty seven, मतलब दो स्फीयर है V one upon V two, इसका रेशियो गिवन है sixty four upon twenty seven. तो मान लिया वॉल्यूम जो पहला स्फीयर है उसका कैपिटल आर रेडियस है, दूसरे वाले का स्मॉल are है, या वाइस वर्सा जैसे मानना तुम अपने ऊपर मान सकते हो। तो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर क्या था, फोर बाई थ्री पाई, इसका मान लिया आर क्यूब है, और दूसरे वाले का फोर बाई थ्री पाई, इसका मान लिया स्मॉल आर क्यूब है। ये ratio sixty four upon twenty seven है। रेशियो पूछा गया Surface Area का, वैसे तुम डायरेक्टली कर सकते हो, बता रहा हूँ, ठीक है। अगर वॉल्यूम गिवन है, एरिया पूछा गया, डायरेक्टली आ सकता है, लेकिन समझाने के लिए बहुत लोगों को समझ में नहीं आता है। तो ये कैंसिल आउट हो गया, तो आर अपॉन आर का whole cube is equal to sixty four upon twenty seven. तो आर अपॉन आर कितना हो जाएगा, सिक्सटी फोर अपॉन ट्वेंटी सेवन की पावर वन अपॉन थ्री, तो मतलब ये फोर बाई थ्री हो जाएगा। सिक्सटी फोर को हम फोर क्यूब लिख सकते हैं, ट्वेंटी सेवन को थ्री क्यूब लिख सकते हैं, तो क्यूब है और यहाँ क्यूब रूट है, कैंसिल आउट हो जाएगा फोर अपॉन थ्री। Surface Area का रेशियो पूछा गया है, तो सरफेस एरिया फर्स्ट स्फीयर का, सरफेस एरिया सेकंड स्फीयर का रेशियो, तो फर्स्ट स्फीयर का four pi R square, radius capital R है, इसका four pi R square small R है, ये कैंसिल आउट।
तो क्या आ गया, आर बाय आर का होल स्क्वायर। तो आर बाय आर कितना आया था, फोर बाय थ्री, तो फोर बाय थ्री का होल स्क्वायर मतलब सिक्सटीन अपॉन नाइन, आंसर आ जाएगा sixteen upon nine. Nine upon sixteen नहीं करोगे गलत हो जाएगा, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग चल रहे हैं हम, तो सिक्सटीन अपॉन नाइन इसका आंसर हो जाएगा। क्लियर है। तो डायरेक्टली अगर वॉल्यूम गिवन था, हमें पता है अगर सेम सेम शेप है, वॉल्यूम गिवन है, बाकी क्वांटिटी कट जाएगा, आर अपॉन आर का रेशियो आने वाला था। एरिया पूछा है, एरिया में स्क्वायर आता है तो स्क्वायर कर देना था उसका डायरेक्टली, ठीक है। चलो, लेकिन हमें उतना ट्रिक्स पे नहीं फोकस करना है, हमें बोर्ड के हिसाब से फोकस कर रहे हैं, तो बस क्वेश्चन सॉल्व होना चाहिए, इतना ध्यान रखना है। ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन में three metallic sphere of radius six eight ten are melted to form a single sphere. तो यहाँ पे क्या हुआ, तीन स्फीयर हैं, सिक्स एट टेन, मेल्ट करके एक नया स्फीयर बनाया, जो भी रेडियस आया नहीं पता हमें, इस स्फीयर का रेडियस हमें फाइंड करना है। तो इन तीनों का कंबाइंड जो वॉल्यूम होगा वो इस स्फीयर के वॉल्यूम के इक्वल होगा, बस यही कॉन्सेप्ट फुलफिल करना है। इन तीनों स्फीयर का कंबाइंड वॉल्यूम होगा वो वॉल्यूम ऑफ जो बिगर सबसे बड़ा स्फीयर है, बिगर स्फीयर, उसके इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, V one V two plus V three is equal to इसका वॉल्यूम बड़े वाले स्फीयर का, V one four by three pi R cube, तो पहले वाले स्फीयर का हमने आर मान लिया सिक्स, तो ये हो जाएगा सिक्स का cube plus V two again four by three pi, second वाले का है एट, तो ये हो जाएगा eight cube plus V three four by three pi R cube, third वाले का है टेन, तो ten cube is equal to four by three pi R cube. तो फोर बाई थ्री पाई यहाँ भी है, यहाँ भी है, सब जगह है, तो four by three pi common आ गया तो कैंसिल आउट हो जाएगा, डायरेक्टली मैं यूज़ कर रहा हूँ तो कैंसिल आउट हो गया। तो सिक्स का क्यूब, तो सिक्स का क्यूब हो जाएगा टू वन सिक्स, एट का क्यूब फाइव वन टू, टेन का cube thousand is equal to R cube. तो आर क्यूब की वैल्यू आ गई यहाँ पे वन सेवन टू एट, और वन सेवन टू एट का क्यूब रूट जो होता है वो ट्वेल्व होता है, तो आर की वैल्यू आ जाएगी वन सेवन टू एट ये, तो ये आ जाएगा तुम्हारा ट्वेल्व। तो बड़े वाले स्फीयर का रेडियस आ गया तुम्हारा ट्वेल्व। अच्छा, डायमीटर पूछा है, ये गलती हो जाएगी, रेडियस में हम ट्वेल्व मार्केट टिक आगे बढ़े तो उसने डायमीटर पूछा है, तो डायमीटर क्या हो जाएगा, डायमीटर इसका डबल हो जाएगा, तो टू इंटू ट्वेल्व मतलब ट्वेंटी फोर। ये चेक कर लेना एक बार कि डायमीटर पूछा है कि रेडियस पूछा है, डायमीटर गिवन है कि रेडियस गिवन है, ये गलतियां बहुत होती है, बहुत कॉमन मिस्टेक है, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलते हैं ट्वेंटी टू पे। ट्वेंटी टू क्या है, the surface area of a sphere is same as a curve surface area of right circular cylinder whose height and diameter is twelve centimetre each, the radius of the sphere is. ठीक है, तो ट्वेंटी वन में कुछ नहीं कह रहा है, जो सरफेस एरिया है स्फीयर का Surface area of sphere is equal to curve surface area of cylinder. तो surface area of sphere क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। Curve surface area of cylinder two pi R H, ठीक है। तो ये पाई और पाई कैंसिल आउट पहली बात तो, और ये टू से फोर, तो two R square is equal to R into H. तो उसने कहा है जो राइट सर्कुलर सिलेंडर है उसका हाइट और डायमीटर सेम है, तो हाइट कितना है ट्वेल्व, डायमीटर कितना है ट्वेल्व, तो रेडियस कितना हो जाएगा सिक्स। तो यहाँ रखेंगे सिक्स रेडियस और हाइट ट्वेल्व, तो R square is equal to six into ये टू से सिक्स कैंसिल आउट, तो आर की value under root six into six मतलब सिक्स, तो six centimetre radius of sphere आ जाएगा। सिंपल क्वेश्चन था, curve surface area, curve surface area cylinder का और surface area sphere का इक्वेट कर दिया बस, बाकी डायमेंशन रख दो। Twenty three, volume of greatest sphere that can be cut off from a cylindrical log of wood of base radius one centimetre and height five centimetre is, कोई बात नहीं। अब यहाँ पे ट्वेंटी थ्री में क्या हो रहा है देखो, एक सिलेंड्रिकल लॉग है, ठीक है, जिसका रेडियस वन सेंटीमीटर है, रेडियस वन सेंटीमीटर है, तो डायमीटर टू सेंटीमीटर और हाइट फाइव सेंटीमीटर है। तो यहाँ पे मैक्सिमम जो हम फिट कर सकते हैं स्फीयर को मैक्सिमम, वो यहाँ से यहाँ तक ही तो कर सकते हैं, ठीक है। तो मतलब स्फीयर जो भी फिट होगा, ठीक है, वो ऐसा ही तो फिट होगा, ठीक है। मतलब जिसका ये और ये किसके इक्वल होगा, डायमीटर के इक्वल होगा, टू सेंटीमीटर, ठीक है। गलती क्या होती है, हम, हम ऐसे ले लेते हैं, यहाँ पे ऐसे लेंगे गलत हो जाएगा, ये लेते हैं और हम स्फीयर को ऐसे ले लेते हैं, तो ये तब होगा, ऐसे फिल हम पूरा तब कर सकते हैं जब ये हाइट सिलेंडर का और सिलेंडर का डायमीटर इक्वल हो, तब स्फीयर ये हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे हाइट ज़्यादा है और डायमीटर कम है, तो हम डायमीटर के अकॉर्डिंग ही हम स्फीयर को फिट कर सकते हैं उसमें, क्योंकि हाइट नहीं, हमारे पास ये डायमेंशन कम है, विड्थ बोल लो जो भी बोल लो, ठीक है। ये तो है फाइव सेंटीमीटर, ठीक है, अगर इसको फाइव करोगे तो फिर ये स्फीयर इसके बीच में फिट नहीं होगा, तो जो छोटा होगा उसके अकॉर्डिंग हम स्फीयर फिट कर सकते हैं। तो डायमीटर टू सेंटीमीटर है तो स्फीयर का डायमीटर भी टू सेंटीमीटर ही लेंगे, ठीक है। उसने कहा कट कर सकते हैं कितना, तो डायमीटर आ जाएगा टू सेंटीमीटर। तो कहने का मतलब हमें स्फीयर निकालना है जिसका रेडियस कितना हो जाएगा, डायमीटर टू सेंटीमीटर है तो रेडियस वन सेंटीमीटर हो जाएगा। गलती ये मत करना कि इसको ऊपर तक ले लेना फिर डायमीटर फाइव ले लेना स्फीयर का, गलत हो जाएगा, क्योंकि पूरा लोगे तो ये डायमीटर फाइव हो जाएगा और ये डायमीटर टू आ जाएगा, जो कि गलत है। तो जो लोएस्ट डायमेंशन होता है उसके अकॉर्डिंग हम काम, काम करते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना।
तो डायमीटर स्फीयर का भी हो जाएगा टू, तो रेडियस ऑफ स्फीयर कितना हो जाएगा वन, जो कि सिलेंडर का स्फीयर है, रेडियस है। उसने क्या पूछा है, volume of the greatest sphere, तो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर कितना होता है four by three pi r cube, r one है तो ये हो जाएगा फोर बाई थ्री पाई, तो फोर बाई थ्री पाई कहाँ है, ऑप्शन ए, तो ट्वेंटी थ्री का ए हो जाएगा। ठीक है, तो एक चीज़ ध्यान रखना, यहाँ पे डायमीटर मत ले लेना फाइव के इक्वल, वो गलत हो जाएगा, क्योंकि अगर ये फाइव होता और ये भी फाइव होता तब तो डायमीटर स्फीयर का भी फाइव हो जाता, लेकिन ऐसा नहीं है। क्लियर, इस चीज़ का ध्यान रखना। चलते हैं ट्वेंटी फोर पे। ट्वेंटी फोर क्या कह रहा है, a cylindrical vessel of radius four centimetre contain a water of S, चलो देखो ट्वेंटी फोर में है a cylindrical vessel of radius 4 centimeter contains a water. A solid sphere of radius 3 centimeter is lowered into the water until is completely immersed. The water level in the vessel will rise by. ये क्वेश्चन हमने पहले भी कर रखा है, तो हम कॉन्सेप्ट पर नहीं जा रहे हैं, जितना उन्होंने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा फर्स्ट पार्ट देखो। ठीक है, तो एक सिलेंड्रिकल वेसल था, ठीक है, बार बार एक ही कॉन्सेप्ट को बताएंगे तो वीडियो बार बार बहुत बड़ा बनता जाएगा। पानी मान लो यहाँ तक होगा, इस पर हमने एक स्फीयर डिप कर दिया। तो मैंने क्या बताया था, जो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर होगा वो equal to volume of water displace होगा। तो पानी पहले यहाँ तक था, तुमने स्फीयर डाला तो स्फीयर जो स्पेस लेगा उतना पानी डिस्प्लेस हो जाएगा। तो मान लो ये पानी डिस्प्लेस हो गया, डिस्प्लेस होकर एच हाइट से इंक्रीज हो गया वाटर लेवल। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, volume of sphere is equal to volume of water displace. ठीक है, तो वॉल्यूम ऑफ स्फीयर क्या हो जाएगा, four by three pi r cube. Volume of water displace, वो सिलेंड्रिकल वेसल है ना, तो सिलेंडर का वॉल्यूम लगेगा, क्योंकि पानी का शेप वही होगा जो वेसल का शेप होगा, तो पाई आर स्क्वायर एच, ये हो जाएगा पाई आर स्क्वायर एच। ये जो एच होगा ना वो सिलेंडर का हाइट या ये हाइट नहीं लेंगे, जो वाटर लेवल में चेंज आया वो एच लेते हैं, याद रखना। ये बात मैंने पहले भी बोला है, अभी भी बोल रहा हूँ, जो वाटर लेवल इंक्रीज होगा वो एच यहाँ पे लेते हैं। पाई कैंसिल आउट, स्फीयर का रेडियस थ्री सेंटीमीटर, तो four by three into three into three into three is equal to cylindrical vessel का radius four centimetre, four into four into H, H निकालना है, तो ये थ्री थ्री कैंसिल आउट, ये फोर ये फोर कैंसिल आउट, तो एच की वैल्यू आ गई नाइन अपॉन फोर। देखो ये थ्री इंटू थ्री नाइन और इस फोर से डिवाइड कर देना, तो एच की वैल्यू आ गई nine upon four centimetre, option C यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है? तो आज यहीं तक करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर तक, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट में इसको आगे कंटिन्यू करेंगे, क्लियर है, ट्वेंटी फिफ्थ से। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। जितने लोग पहली बार चैनल पे आए हो, अगर वीडियो तुम्हें यूज़फुल लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना लेटेस्ट अपडेट नोटिफिकेशन के लिए। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जल्दी मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में। Bye bye.